आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
अब इस वीडियो में हम बात करेंगे ENTHALPY OF SOLUTION के बारे में, ENTHALPY OF NEUTRALIZATION and ENTHALPY OF HYDRATION के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि मेरे पास ENTHALPY OF SOLUTION क्या होती है। ENTHALPY OF SOLUTION को जब हम डिफाइन करते हैं तो ये वो एंथैल्पी चेंज होता है जब मेरे पास वन मोल ऑफ सॉल्यूट जो है वो डिज़ोल्व किया जाए मेरे पास large excess of a solvent में, सो that कि जो मेरे पास फर्दर एडिशन है ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है, वो मेरे पास कोई भी हीट चेंज जो है वो प्रोड्यूस नहीं करेगी, ठीक है। It means कि मैं क्या कर रही हूँ, वन मोल ऑफ सॉल्यूट है मेरे पास और उसे मैं इन्फानाइट अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में डाल रही हूँ, ताकि मेरे पास क्या हो कि जो मेरे पास इंटरेक्शन है जो सॉल्यूट सॉल्यूट पार्टिकल्स का वो क्या हो जाए, नेग्लिजिबल हो जाए, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, ENTHALPY OF SOLUTION, ठीक है। अब अगर मेरे पास सपोज करो कि मेरे पास वाटर प्रेजेंट हो, ठीक है, और जो मेरे पास वाटर है वो मेरे पास एक्ट कर रहा है एज सॉल्वेंट, ठीक है, तो हम इसके लिए सिंबल ए क्यू यानी कि एक्वस यूज़ करते हैं इसकी लार्ज या इनफाइनाइट डाइल्यूशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। अब अगर मैं कुछ एग्जांपल्स देखूँ ENTHALPY OF SOLUTION के तो वो कैसे हैं, देखो जैसे कि मेरे पास H two S O four था, ठीक है, उसे हमने एक्वस मीडियम में डिसॉल्व करवाया यानी कि वाटर में डिसॉल्व कराया, तो मेरे पास क्या आ गया H two S O four जो कि मेरे पास अब एक्वस स्टेट में पहुंच गया, ठीक है। तो इसकी जो मेरे पास डेल्टा एच जो है, ठीक है, वो कितनी आएगी, ये आएगी minus twenty point two kilo calories, ठीक है। अब वैसे एक और एग्जांपल देख सकते थे, जैसे कि अगर मेरे पास के सी एल है सपोज और वो सॉलिड फॉर्म में था, अब उसे हमने वाटर में डिसॉल्व करवाया तो हमें मिला क्या, के सी एल सॉल्यूशन, जो कि मेरे पास किस स्टेट में आ गया, एक्वस स्टेट में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे अब मेरे पास जो डेल्टा एच है इसकी वो क्या आएगी, वो आएगी मेरे पास four point four kilo calories, ठीक है। समझ में आ गया। तो इंथैल, ठीक है, तो ये मेरे पास क्या थी, ENTHALPY OF SOLUTION, ठीक है। जब मेरे पास वन मोल ऑफ सॉल्यूट जो है उसको मैं लार्ज अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में डाल रही हूँ, ठीक है, ताकि जो मेरे पास फर्दर एडिशन हो किसी भी सॉल्वेंट का तो मेरे पास कोई हीट प्रोड्यूस नहीं करे, ठीक है। अब अगर मेरे पास, हमने पढ़ा था सॉल्यूशंस के चैप्टर में कि मेरे पास एक तो आइडियल सॉल्यूशंस होते हैं और नॉन आइडियल सॉल्यूशंस होते हैं, राइट। तो जो मेरे पास आइडियल सॉल्यूशंस होते हैं उनकी जो मेरे पास इंथैल्पी होती है, ठीक है, उसे हम हमेशा क्या लेते हैं? ज़ीरो ठीक है। जनरली मेरे पास क्या होता है कि जो डिसोल्यूशन है सब्सटेंसेस का किसी भी सॉल्वेंट में तो वो एक क्या होगा? डिसइंटीग्रेशन प्रोसेस होगा, ठीक है। और उस प्रोसेस के लिए क्या होता है? नीड होती है फॉर एनर्जी, ठीक है। तो अगर मेरे पास जो एनर्जी जो है वो रिक्वायर्ड होती है तो it means कि एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, एनर्जी एब्जॉर्ब होगी it means कि मेरे पास जो डेल्टा एच है वो मोस्टली क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा, ठीक है। बट इन सम केसेस मेरे पास क्या होता है, ब्रेकिंग डाउन भी हो जाता है सब कुछ बेसिक पार्टिकल का, ठीक है। या फिर हम कह सकते थे कि आयनाइजेशन हो जाता है, ठीक है। तो इसमें मेरे पास क्या होगा कि जो हीट है वो क्या होगी, इवॉल्व हो गई, ठीक है। तो अगर मेरे पास हीट इवॉल्व हो रही है तो मेरे पास जो डेल्टा एच है वो क्या होगा, वो होगा नेगेटिव, ठीक है। और ऐसे भी केसेस होते हैं जिसमें मेरे पास हीट जो है वो सेपरेट, जो मेरे पास आयंस जो हैं जो सेपरेट हो रहे हैं, ठीक है, और जो मेरे पास हाइड्रेट हो रहे हैं आयंस, उनकी जो हीट है वो मेरे पास क्या होती है, इक्वल होती है, ठीक है। एंड इसीलिए हमारे पास इन ऐसे, ऐसे केसेस में काफ़ी कम इफेक्ट आता है हीट का, ठीक है। जैसे कि अगर मैं हीट सॉल्यूशन ऑफ NaCl को देखूं, ठीक है, तो जो NaCl का जो हीट इफेक्ट है वो बहुत ही कम छोटा होता है। रीज़न बीइंग कि जो इसकी हीट ऑफ आयनाइजेशन होती है, यानी कि जितना ये आयंस में कन्वर्ट होगा, ठीक है, उस उसके इक्वल होती है इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन, कि जो मेरे पास इसके आयंस हैं वो हाइड्रेट होके वापस से NaCl बना ले, ठीक है। तो इसीलिए जो मेरे पास NaCl का हीट इफेक्ट है वो क्या आता है, वेरी लेस, ठीक है। तो ये थे हमारे पास कुछ examples of heat of solution. अब हम चलते हैं नेक्स्ट हीट ऑफ हाइड्रेशन पे। अब जो ही ENTHALPY OF HYDRATION होती है वो मेरे पास डिफाइन कैसे होती है कि जो ENTHALPY OF HYDRATION है किसी भी एनहाइड्रस या फिर हम कह सकते थे पार्शली हाइड्रेटेड, ठीक है, एनहाइड्रस या पार्शली हाइड्रेटेड मीन्स कि उसके अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है वो बहुत कम है, ये ठीक है, या एनहाइड्रस मीन्स कि नहीं है, ठीक है। तो it is defined as the enthalpy change when one mole of it combines with required amount of water, ठीक है। तो मेरे पास कोई भी अगर एनहाइड्रस या फिर पार्शली हाइड्रेटेड सॉल्ट है, जब मेरे पास उसका वन मोल कंबाइन करता है रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर के साथ, ठीक है, to form a new hydrated stable salt, तो उसे हम क्या कहते हैं, ENTHALPY OF HYDRATION. जैसे कि हमने एंथैल्पी ऑफ कंबशन में डिस्कस किया था कि वो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन के साथ जो भी मेरे पास कंपाउंड बनता है। तो यहाँ पे ENTHALPY OF HYDRATION में रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर के साथ जो भी मेरा one mole of a compound है वो कंबाइन करेगा, उससे हम ENTHALPY OF HYDRATION बोलेंगे। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के लिए देखूँ तो मैं अगर देखूँ तो ENTHALPY OF HYDRATION of anhydrous copper sulphate, तो ये मेरे पास सी यू एस ओ फोर है जो मेरे पास सॉलिड स्टेट में, प्लस मेरे पास फाइव वाटर मॉलिक्यूल्स थे जो मेरे पास लिक्विड स्टेट में थे, तो ये बना मेरे पास C U S O four dot five H two O, ठीक है। तो और इसमें हम देख सकते हैं कि पहले हमारे पास ये एनहाइड्रस था, इसमें वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट नहीं थे, बट अब ये हाइड्रेटेड सॉल्ट बन चुका है, इसमें वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हो गए हैं। तो इसीलिए इसका जो डेल्टा एच है जो कि मेरे पास होगा ENTHALPY OF HYDRATION, वो कितना होगा, equal to minus seventy eight point two kilo joules, ठीक है। अब हम ENTHALPY OF HYDRATION को एक और तरह से डिफाइन कर सकते थे, वो थी कि जो मेरे पास एंथैल्पी चेंज होगा जब मेरे पास one mole of a compound जो है वो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट गैस या फिर हम कह सकते थे गैशियस आयंस में, ठीक है, चेंज होगा उसे डिसॉल्व करने पर एक एक्वस मीडियम में या फिर वाटर में, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ इसके एग्जाम्पल्स की, तो मेरे पास इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं, जैसे कि सपोज मेरे पास सोडियम है एन ए पॉजिटिव, ठीक है, जो मेरे पास गैशियस फॉर्म में था, ये मेरे पास कंबाइन डिसॉल्व हुआ किसमें, एक्वस मीडियम में, और ये आया मेरे पास एन ए पॉजिटिव, ठीक है। तो ये जो इसका डेल्टा एच है मेरे पास हाइड्रेशन एंथैल्पी है, जो कि मेरे पास क्या होगी, नेगेटिव, because मेरे को पता है कि sodium ion N A positive जो है, ठीक है, वो मेरे पास एक्वस मीडियम में ज़्यादा स्टेबल रहेगा because ये ज़्यादा कंडक्ट करेगा, राइट। तो मेरे पास हीट रिलीज होगी because N A positive aqueous जो है वो स्टेबल है, तो इसलिए जो मेरे पास डेल्टा एच रहेगा इसका वो क्या है, नेगेटिव, ठीक है। और वैसे इसका एक और एग्जांपल देख सकते थे हम, जैसे कि C L negative gaseous state में इसे एक्वस फॉर्म में डिजोल्व करवाया तो ये मेरे पास क्या आया, सी एल नेगेटिव एक्वस, ठीक है। और मेरे पास इसका भी जो डेल्टा एच है वो क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या थी, ENTHALPY OF HYDRATION, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे जो है हमारे पास ENTHALPY OF NEUTRALIZATION। अब जो हमारे पास ENTHALPY OF NEUTRALIZATION होती है वो होती क्या है, उसे हम डिफाइन करते हैं एज द एंथैल्पी चेंज जो मेरे पास आएगा जब मेरे पास one of equivalent of H positive ion जो है, जो डाइल्यूट सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, वो मेरे साथ कंबाइन करेंगे one of equivalent of O H negative ions, ठीक है। और एक राइज देंगे हमारे पास अनडिसोसिएटेड वाटर मॉलिक्यूल्स को, ठीक है? यानी कि मेरे पास जो सोल्यूशन है वो क्या होगा? न्यूट्रल। अगर मैं इसका एग्जांपल देखती है कहना क्या चाहती है डेफिनेशन कि ये देखो कि मेरे पास वन इक्वलेंट था किसका एच पॉजिटिव का, और वैसे मेरे पास वन इक्वलेंट था किसका ओ एच नेगेटिव का, ठीक है? और ये दोनों कंबाइन कर रहे हैं मेरे पास टू गिव वाटर जो मेरे पास न्यूट्रल लिक्विड है, ठीक है? और इसके साथ जो मेरे पास इंथैल्पी चेंज एसोसिएटेड होगा, इसे हम बोलेंगे ENTHALPY OF NEUTRALIZATION, ठीक है? जो कि मेरे पास इस केस में कितना है minus fifty seven point one kilo joules, ठीक है? तो जब भी हमारे पास ऐसा कोई रिएक्शन होता है उसमें जनरली मेरे पास क्या होता है, जो हीट है वो रिलीज ही होगी। रीज़न बीइंग कि मेरे पास चार्ज पार्टिकल्स जो हैं वो कन्वर्ट हो रहे हैं न्यूट्रल सॉल्यूशन में, ठीक है? तो वो स्टेबल ही होगा हमारे पास, ठीक है? तो इसीलिए मेरे पास जो डेल्टा एच है वो हमेशा क्या रहेगा ऐसे रिएक्शन का, ये मेरे पास नेगेटिव ही रहेगा, ठीक है? अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं कि सपोज करो कि मेरे पास वन मोल था किसी मोनोप्रोटिक एसिड का, जैसे कि अगर मेरे पास एच सी एल है, एच एन ओ थ्री है, ये मेरे पास मोनोप्रोटिक एसिड है, ठीक है? अगर मेरे पास इसका वन मोल है, ठीक है, वो मेरे पास मेरे पास कंबाइन करे वो किसके साथ, one mole of N A O H के साथ या फिर के ओ एच के साथ, ठीक है? और अगर वो मेरे पास इसके वन मोल से कंबाइन करे, ठीक है, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अकर हो जाएगा, राइट। कैसे? रीज़न बीइंग कि मेरे पास जो ये मोनोप्रोटिक एसिड है उसमें मेरे पास एच पॉजिटिव आयंस प्रेजेंट है, और जो एन ए ओ एच और के ओ एच है उसमें मेरे पास O H negative ions present है, तो मेरे पास न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अगर हुआ और मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आएगी ENTHALPY OF NEUTRALIZATION, ठीक है। और मेरे पास, मेरे को ये पता है कि जो ये मेरे पास दोनों एसिड्स हैं, ये मेरे पास कैसे एसिड्स हैं, ये मेरे पास स्ट्रॉन्ग एसिड्स हैं, ठीक है। और वैसे अगर मैं एक बात करूँ ऐसे बेसिस की, तो ये बेसिस भी मेरे पास स्ट्रॉन्ग बेसिस हैं, तो it means कि मेरे पास यहाँ से जो न्यूट्रलाइजेशन, जो ENTHALPY OF NEUTRALIZATION आएगी वो क्या आएगी, हाईली नेगेटिव आएगी, हाईली नेगेटिव, ठीक है। अब दूसरी साइड पे दूसरा एग्जांपल हम ये ऑब्जर्व कर सकते थे कि अगर मेरे पास एक weak acid plus strong base का रिएक्शन होता, ठीक है, या फिर मेरे पास एक स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है, और वीक बेस का, सॉरी वीक बेस का हाँ रिएक्शन होता तो इसमें मेरे पास न्यूट्रलाइजेशन तो अकर होता, बट इसमें मेरे पास जो इंथैल्पी आती है वो लेस नेगेटिव आती है। अब इसका रीज़न क्या है कि यहाँ पे मेरे पास जो इंथैल्पी वो लेस नेगेटिव क्यों आ रही है? रीज़न भी कि जो भी इन दोनों में से मेरे पास वीकर होगा, ठीक है, उसकी मेरे को आधी एनर्जी जो है वो उसकी कंप्लीट आयनाइजेशन करवाने में चली जाएगी, ठीक है। इसीलिए मेरे पास ऐसे जो सॉल्यूशंस आएंगे उनकी जो मेरे पास इंथैल्पी होगी वो लेस नेगेटिव होगी। रीज़न बीइंग कि इसमें जो मेरे पास दोनों में से वीकर होगा, जैसे कि पहले केस में मेरे पास एसिड वीक है तो उसकी कंप्लीट आयनाइजेशन नहीं हो रही, तो कुछ एनर्जी जो है वो उसकी कंप्लीट आयनाइजेशन में चली जाएगी, ठीक है। तो ये था मेरे पास ENTHALPY OF NEUTRALIZATION, ठीक है। तो हमने तीन तरह की इंथैल्पीज डिस्कस की इस वीडियो में, ENTHALPY OF SOLUTION, ENTHALPY OF NEUTRALIZATION and ENTHALPY OF HYDRATION। और अपनी नेक्स्ट वीडियो में भी हम नई तरह की इंथैल्पीज को डिस्कस करेंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।